नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 26 अक्टूबर का The Hindu Newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs। हमारा करंट अफेयर एक महीने का सात पेज का पीडीएफ होता है और ये पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे Telegram channel daily The Hindu note search कर लेना, वहां पे अवेलेबल होता है। और देखो दूसरी बात यहाँ पे मैं आपको बता दूं, कई बार बच्चे पूछते रहते हैं कि सर हम इस एग्जाम की तैयारी करते हैं, क्या ये करंट अफेयर काम का रहेगा या नहीं। तो मैं आपको इतना बता दूं कि हमारा करंट अफेयर UPSC के द्वारा पूछे मतलब कंडक्ट किए जाने वाले सभी एग्जाम जैसे कि एनडीए, सीडीएस, सीएपीएफ सभी के लिए काम का रहता है। दूसरा अगर बात करें किसी भी राज्य का पीसीएस एग्जाम हो, चाहे वो कर्नाटक का हो चाहे वो उत्तर प्रदेश का हो, कहीं का भी पीसीएस एग्जाम हो उसके लिए भी काम का। और वनडे एग्जाम जो बच्चे तैयारी करते हैं एसएससी और बैंक के पेपर की, उनके लिए भी हमारा काम का रहेगा। साफ साफ मैं आपको यहाँ पे यही मतलब इससे निष्कर्ष निकलता है कि हमारा करंट अफेयर हर उस एग्जाम में के लिए काम का रहेगा जहाँ पे नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर का करंट अफेयर आएगा, तो वहां हमारा करंट अफेयर बिल्कुल आएगा। नहीं आए तो हमेशा की तरह बोलता हूं अनसब्सक्राइब कर देना, ठीक है गाइज। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जर्मन के जो चांसलर हैं जिनका नाम है ओलाफ शोल्ज़, ठीक है। तो देखो इनसे मुलाकात होती है हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की, तो हमारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। तो ये हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि जर्मन के जो चांसलर हैं उनका नाम क्या है, ठीक है। और अगर ऐसे किसी वर्ल्ड लेवल के जो डेलीगेट लीडर्स जो होते हैं उनकी भारत में अगर विजिट होती है तो हमारे लिए बहुत काम का बन जाता है, ठीक है गाइज। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो रोहिणी गोडबोले, इनकी डेथ हो जाती है रिसेंटली। इनको एक दो अवार्ड भी भारत सरकार के द्वारा दिए गए थे। तो रोहिणी गोडबोले जो है ये एक फिजिस्ट रह चुकी हैं और आईआईएससी जो एक्स प्रोफेसर हैं हमारा, जो मान्यता मतलब एक तरह से माने हुए वर्ल्ड लेवल के टॉप साइंस के इंस्टीट्यूशन में से एक होते हैं हमारे जो आईआईएससी जो हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस वाले, ठीक है। तो वहाँ भी ये प्रोफेसर रह चुकी हैं। तो इनका नाम थोड़ा सा याद रख लेना बस, किस फील्ड से किस चीज़ से संबंधित है, क्योंकि एक क्वेश्चन आजकल जो पीसीएस लेवल के एग्जाम है उनमें भी जिनकी डेथ रिसेंटली होती है वो एक सवाल देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में हम बात करेंगे यहाँ पे इसरो, हमारा जो है इसरो और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी एक एग्रीमेंट साइन करते हैं कंडक्ट करने के लिए biotechnology experiment in space station, ठीक है। तो इसरो के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन फिर आपको ध्यान रखना है बिल्कुल, जैसे कि इसरो जो है कब फाउंड किया जाता है, कब निकल के आता है, उन्नीस सौ उनहत्तर में। फाउंडर साराभाई साहब के बारे में पता होना चाहिए। पहला हमारा जो आर्यभट्टा रहता है सैटेलाइट, उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। बेसिक चीज़ें हैं वो तो आपको पता ही होना चाहिए। साथ साथ हमारा जो चेयरमैन साहब हैं एस सोमनाथ, इनका पूरा नाम कमेंट करके बताना कि इनका नाम, अ, श्रीधर पाणिक्कर सोमनाथ या क्या कुछ है, मतलब कमेंट सेक्शन में जरूर बताना इनका पूरा नाम क्या है, ठीक है।
अब इसरो के मोटो के बारे में बात करें तो देखो इसरो का जो मोटो है वो है space technology in the service of human kind, ठीक है। तो ये चीज़ें भी पेपर में देखने को मिल जाती हैं एज इट इज़ डायरेक्ट। तो देखो आपको इसरो का जो मोटो है वो पता होना चाहिए। डीआरडीओ हमारा जो है उसका मोटो क्या है, डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है, कब बनता है, तो ये चीज़ें बिल्कुल आपको ध्यान रखनी है, पेपर में डायरेक्ट पूछी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे यहाँ पे एम जी नरेगा के बारे में। एम जी का मतलब होता है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2005, ठीक है। पहली बात यह भी पता होना चाहिए एक्ट कौन से साल में आता है। कई बार इवन पीसीएस लेवल के जो एग्जाम होते हैं उनमें यही पूछ लेते हैं कि ये एक्ट कब आया था, ठीक है। एक बार हरियाणा सिविल सर्विस में पूछा गया था, मतलब ऐसा ही सवाल एचसीएस में डायरेक्ट एज इट इज, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि एक्ट कब आता है। दूसरी बात, जो बच्चे एसएससी या बैंक के पेपर की तैयारी करते हैं उन बच्चों को इतना भी ध्यान रखना है बिल्कुल कि एम जी नरेगा जो है इसकी फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। कई बार पूछ लेते हैं भैया फुल फॉर्म ही, और बच्चे क्या करते हैं इसी को गलत करके आते हैं, क्योंकि हम इन छोटी-छोटी चीज़ों को तो ध्यान ही नहीं देते हैं ना, तो ये पता होना चाहिए। और इस एमजी नरेगा स्कीम के तहत मिनिमम जो है वो 100 दिन का रोजगार अनस्किल्ड मैनुअल वर्क, ठीक है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो आप अगर एमजी नरेगा में आप काम करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप भारत के नागरिक होने चाहिए। दूसरी बात रूरल हाउस होल्ड, तीसरी बात 18 साल की एज आपकी होनी चाहिए एप्लीकेशन के टाइम पे, ठीक है। तो ये चीज़ें बिल्कुल होना चाहिए। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसका देखरेख वो करती है। और भारत में सबसे ज़्यादा, चलो कमेंट सेक्शन में बताना, भा-, प्यारे भारत में सबसे ज़्यादा जो एमजी नरेगा के तहत जो पैसा दिया जाता है वो कौन सा राज्य देता है, ठीक है, कमेंट में बताओ। चलो हरियाणा भी हो सकता है, ये मैं आपको बता दूं। और अगर हरियाणा है तो कितना पैसा देता है, मतलब कौन सा राज्य है जो सबसे हाईएस्ट वेज देता है और कितना देता है। देखो ऐसी चीज पेपर में डायरेक्ट पूछते हैं, ठीक है, तो इन चीजों का तो बिल्कुल हमें ध्यान रखना है। उसके बाद में हम बात करेंगे यहाँ पे, अब सरकार ने डबल कर दिया है क्या, सरकार ने लोन लिमिट जो है ना मुद्रा योजना के तहत वो 20 लाख रुपए कर दी है। खुश हो जाओ, पहले 10 लाख रुपए लिमिट थी वो, अब ये लिमिट जो है 20 लाख कर दी है, ठीक है। और ये जो योजना है मुद्रा योजना, इसका मेनली काम है प्रमोट करना एंटरप्रेन्योरशिप को हमारे देश में। और माइक्रो यूनिट्स, देखो अब मुद्रा की फुल फॉर्म क्या है, व्हाट इज मुद्रा हेयर, तो मुद्रा है micro units development and refinance agency limited. और ये भी याद रखना, मुद्रा जो है वो रिफाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन है एज इट इज में एज मेंशन्ड हेयर। और ये लोन नहीं देती डायरेक्टली, मतलब does not lend directly to micro entrepreneur को या इंडिविजुअल को नहीं देते हैं डायरेक्टली पैसा, ठीक है। और कोलेटरल फ्री लोन दिए जाते हैं। कब आती है योजना, ये भी आपको ध्यान रखना है, 8 अप्रैल 2015।
ऐसे अगर सॉरी मंथ नाम याद ना रहे ना तो देखो ईयर तो पता होना चाहिए कि कौन से साल में मुद्रा योजना आती है, पता होना चाहिए, ठीक है। Department of financial services and ministry of finance के तहत अधीन आती है, ये ध्यान रखना है। उसके बाद में गाइज हम बात करेंगे India का जो कुकिंग कोल इंपोर्ट है surge to a 6 year high in first half of 2024-25। अच्छी बात है, कोल के बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे कि सवाल, कोल, कोल को नेशनलाइज कब किया गया था भारत में, कोल सेक्टर को कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। नाइनटीन सिक्सटीज में किया गया था, सेवेंटीज में किया था या एटीज में किया था, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ईयर बता दो तो बहुत अच्छी बात है कि कोल सेक्टर को नेशनलाइज कब किया गया था। और कोल के अगर बारे में बात करें तो भारत में जो फेमस कोल माइंस हैं वो कौन कहाँ कहाँ का है, कोल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसिंग जो राज्य है भारत में वो कौन सा है। ये बेसिक चीज़ें हैं। ऑलरेडी पहले के जो वीडियो है जनवरी फरवरी वो सब PDF free of cost Telegram channel daily The Hindu notes पे अवेलेबल हैं, वहाँ जाके देख लेना, सब कवर करवा रखा है मैंने। और सेम इसी चीज़ से सवाल भी पूछा जा चुका है यूपीपीसीएस में, रिसेंट वाला सवाल है 2024 में जो पूछा गया था उस सवाल की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये चीज़ें। कोल, कोल तो काफ़ी चिल्ला चिल्ला के सरकारों ने बहुत वो कर रखा है कोल के ऊपर, ठीक है। और लार्जेस्ट कुकिंग कोयल इंपोर्टर है प्यारा भारत, ये भी याद रखो आप। उसके बाद में प्लेस इन न्यूज़ में आज आपको दिखा देते हैं देपसांग प्लेन्स और डेमचोक, जो काफ़ी मतलब एक तरह से डिस्प्यूटेड टाइप के एरिया हो जाते हैं चाइना और प्यारे भारत की बात करें तो। यहाँ पे जूम करके मैप दिखा रहा हूँ, देख लो एक बार जूम करके। ये हमारा प्यारा भारत है, ठीक है। और प्यारे भारत की अगर बात करें यहाँ पे तो ऊपर वाला जो हमारा ये हिस्सा है, ठीक है, ये हमारा जो हिस्सा है यहाँ पे, तो यहाँ आप देख पाएंगे ये जो पड़ता है इसको कहते हैं देपसांग प्लेन, ठीक है, यहाँ पे लद्दाख के इधर ऊपर की तरफ। और यहाँ पे पड़ता है बिल्कुल डेमचोक, ठीक है। तो लोकेशन आपको दिखा दी है, देख लेना लोकेशन अच्छे से। उसके बाद में आपको एक सवाल दिखाते हैं, ठीक है, महात्मा गांधी एमजी नरेगा के ऊपर पूछा गया सवाल 2011 में यूपीएससी के द्वारा पूछा गया सवाल है। देखो पहला सवाल क्या है, adult members of only the schedule caste and schedule tribes household वो एलिजिबल है बेनिफिट लेने के लिए नरेगा स्कीम का, लेकिन ये बिल्कुल गलत है, वही नहीं है सिर्फ, तो ये काटो इसको। Adult member of BPL household ये भी नहीं है। Adult member of household of all backward communities नहीं। Adult member of any household ये बिल्कुल सही बात है, तो ये पता होना चाहिए ऐसी चीज़ें। देखो जब आप ऐसे एक्ट को पढ़ोगे ना खुद से तो वो क्लियरिटी होंगी। और सरकार का जो पीआईबी का डाटा है एक्ट से रिलेटेड वो मैं शेयर करूंगा, वो चेकआउट कर लेना, ठीक है। फिर भी आपका कोई सजेशन कोई सुझाव रहता है, नो डाउट एज ऑलवेज मैं आपको बोलता हूँ हमेशा की तरह कोई सजेशन कोई सुझाव हो कमेंट कर दिया करो, बताया करो, मेल कर दिया करो। Wish you all the best, जय हिंद आप सभी को।